स्वास्त विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है बिमार व्यक्ति को अस्पेताल में बेटता का नसीब नहीं मिला हुआ माफ कीजिएगा मानवता को शर्मसार करने वाली तस्वीरे भी सामने आई तो स्वास्थ विभाग की एक बड़ी लाप परवाही सामने आई है जमीन पर ये व्यक्ति ये मरीज लेटा रहा लेकिन एक बिट तक नसीब नहीं हुआ तो करोडों खर्च होने के बावजूद भी स्वास्थ विभाग में सुधार नहीं आ रहा है सुधरने का नाम नहीं ले रहा स्वास्थ विभाग सुविधाएं देने के नाम पर महज खाना पूर्टी होती नजर आ रही है क्योंकि जब ऐसी तस्वीर सामने आती हैं तो सवाल उठता है कि जब लाखों और करोडों खर्च होते हैं सुविधाओं के नाम पर तो वो सुविधाएं आखिर आम जनता को नसीब क्यों नहीं होती है जिला अस्पताल का ये पूरा मामला है और इसी खबर पर जदा जनकारी के लिए धननजी सिंग सहयोगी हमारे एटा से जुड़े हुए हैं धननजी एक बार फिर से स्वास्त विभाग की लापरवाही देखने को मिली है क्या जनकारी है इससे संबंधिर मैं आपको पूरा मामला बता दो ये मामला जिला अस्पताल का है और वहां देखने में एक बड़ा सम्मेदन ही जो दॉक्टर है उनका चेहरा सामने आया है और एक मरीज है वो लगातार अमर्जन्सी के सामने पड़ता था जब उसको वहां नहीं मिला और किसी नहीं उसको अंदर नहीं जाने जिया तो फिर वही बाहर अपना जो अच्छा का उसको बिचा कर लेक गया और वो लगवग दो चार गंटे वहां लेता रहा और सुब कि अब नसीब हो पाया है इस मरीज को या फिर आभी भी जमीन पर ही लेटा हुआ है सीमुसी क्या आपने बात करने की कोशिश की इस बाबत चले शायदा संपर का टोट गया है लेकिन एक बड़ी लापरवाही की ये तस्वीर स्वास विभाग की बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है और डॉक्तर इस मामले से बचते नजर आते हैं जम्यदार लोगों से अगर इस मामले को लेकर बात करने की कोशिश की जाती है तो वो ऐसे मामलों से बचते नजर आते हैं